उंट के शरीर में क्या-क्या विसेष्टाएं होती हैं जो उसे मरुस्तल में रहने के अनुकूल बनाती है तो इसका उत्तर है उंट की सारी रिक संद्रचना उसे मरुस्तल ये परस्थित्यों में रहने के योग्य बनाती है जिसका कारण नमबर एक इसके पैर लंबे वैगद इस पालादिदार होते हैं जिससे वे रेत में दर्स्ते नहीं हैं और शरीर को रेत की गर्मी से दूर भी रखते हैं यानी शरीर रेत की गर्मी से दूर रहता है। इन में मूद सोर्जन की मातरा भी बहुत कम होती है तथा मलसुसक होता है उन्ट की तचा मोटी होती है जिससे इने पसीना भी नहीं आता है जिससे सरीर से जल का हाश बहुत कम होता है नमबर चार इनके सरीर का सबसे महत्पुन हिस्सा कूबड होता है हाँ वही जो उपर की ओर उठा हुआ होता है उन्ट यहीं पर चर्बी स्टोर करके रखते हैं और जब तेज गर्मी में भोजन पानी मिलने की उम्मिद नहीं रह जाती है तो इसी फैट के सहारे वे जिंदा रहते हैं लगवक एक महा तक उट बिना पानी के जिंदा रह सकता है नमबर पांच उट की तीन पलके होती हैं जिसके कारण रेगिस्तान में चलने वाली तेज हवाओं और धूल मिटी से उसकी रक्षा करती हैं नमबर छे उटों के देखने और सुनने की सक्ती बहुत पूल भूरा होता है जो मरुस्तल में उसे रहने के योग्य बनाता है नमबर आठ उट की होट मोटे होते हैं जिससे ये अपने नथनों को ढख लेते हैं और नमबर नो इनी सभी विसेश्ताओं के कारण उट को रेगिस्तान का जहाज कहते हैं